हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने किसी भी डिवाइस में nothing Os जैसा लुक कैसे पा सकते हो, यानी कि आप अपने डिवाइस में nothing Os के लॉन्चर, विजिट्स और जो सिस्टम साउंड होती है उनको कैसे इनेबल कर सकते हो। तो गाइस अगर आपका फ़ोन root नहीं है तो भी आप हमारी इस वीडियो को फॉलो कर सकते हो। जिससे कि आप सभी स्क्रीन पर देख सकते हो मेरा डिवाइस तो रूटेड है, लेकिन अगर आपका डिवाइस रूटेड नहीं है तो भी आप हमारी सेवेंटी टू एट्टी परसेंट वीडियो को फॉलो कर सकते हो। इसलिए गाइस अगर आप वीडियो में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। गाइस अपने डिवाइस में nothing Os जैसा लुक पाने के लिए सबसे पहले आपको nothing Os का लॉन्चर इंस्टॉल करना होगा। तो nothing Os का लॉन्चर इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर सिंपली सर्च करना है nothing Os. जैसे ही गाइस आप nothing Os या फिर नथिंग लॉन्चर सर्च करोगे तो आपको ये नथिंग लॉन्चर मिल जाएगा। आप सिंपली इसे इंस्टॉल कर ले। इंस्टॉल करने के बाद ये लॉन्चर अपने आप आपके स्क्रीन पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद गाइस आपको इसके अंदर कुछ सेटिंग्स देखने के लिए मिलती है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। आपको सिंपली जो होम स्क्रीन है उसे प्रेस करके रखना, आपको तीन सेटिंग्स देखने के लिए मिलेगी, जिसमें से पहली है होम सेटिंग्स। इसके अंदर आप चाहो तो डिफ़ॉल्ट लॉन्चर को चेंज कर सकते हो, नोटिफिकेशन में डॉट ला सकते हो और होम स्क्रीन है उस पर आइकॉन वगैरह ला सकते हो। इसके बाद गाइस आपको जो दूसरा ऑप्शन देखने को मिलता है वो है विजिट्स का। इसके अंदर गाइस आपने अपने डिवाइस में जितने भी एपीकेस इंस्टॉल कर रखे होंगे आपको सारे विजिट्स यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे और जो आपने नथिंग लॉन्चर इंस्टॉल किया था उसके तीन विजिट्स भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। यानी कि nothing Os के अंदर आपको जो विजिट्स देखने के लिए मिलते हैं वेदर और क्लॉक वाले आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे। आपको अप्लाई करने के लिए सिंपली यहाँ से होल्ड करके इनको रखना है और होम स्क्रीन पर ला के ऐसे रख देना है। इसके बाद गाइस आप यहाँ से इन्हें रिसाइज वगैरह कर सकते हो जैसा आप चाहो। गाइस इसके बाद अपने डिवाइस को nothing Os जैसा लुक देने के लिए आपको अपने डिवाइस में nothing Os के वॉलपेपर्स अप्लाई करने होंगे। जैसे कि आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हो मैंने nothing Os का जो वॉलपेपर है उसे अप्लाई कर रखा है। तो गाइस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको चार वॉलपेपर्स दे दूंगा जो कि nothing Os के है, तो आप चाहो उस वॉलपेपर को यहाँ से चेंज कर सकते हो। आपको जो भी अच्छा लगे आप अप्लाई कर लीजिएगा। इसके बाद गाइस अपने डिवाइस में nothing Os जैसा और लुक लाने के लिए आपको सिंपली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक फोल्डर दे दूंगा जिसके अंदर nothing Os की रिंगटोन्स, अलार्म साउंड और नोटिफिकेशन साउंड है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए ये वाला वो फोल्डर है जिसके अंदर अलार्म, नोटिफिकेशन, ringtone और यूआई चारों साउंड्स है। आप इन पे क्लिक करोगे तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारी साउंड्स देखने के लिए मिलेंगी। आप सिंपली इसे प्ले कर लें। प्ले करने के बाद आपको जो भी साउंड अच्छे लगे आप अपनी सेटिंग्स में जाके उन्हें चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको एक चेंज करके दिखा देता हूँ। ये देखिए सबसे पहले मैं अपनी सेटिंग्स को ओपन करता हूँ। सेटिंग्स में ओपन करने के बाद साउंड्स में जाता हूँ। यहाँ से मैं अपने डिवाइस में मेरी डिवाइस की जो ringtone है उसे चेंज कर सकता हूँ। आपको आपको गाइस ringtone चेंज करनी तो आती होगी, वैसे ही आप अलार्म, नोटिफिकेशन वगैरह के साउंड्स वगैरह चेंज कर सकते हो। अब ये तो गाइस बात हुई कि आप अपने अनरूटेड डिवाइस में nothing Os जैसा लुक कैसे पा सकते हो। अब गाइस अगर आपका डिवाइस रूटेड भी है तो आप हमारी इतनी वीडियो को तो फॉलो कर लें, लेकिन इसके बाद आप चाहो तो अपने डिवाइस में nothing Os का जो सिस्टम साउंड है उसे भी अप्लाई कर सकते हो और nothing Os की जो boot animation है उसे भी यूज़ कर सकते हो, जो कि आपके डिवाइस को nothing Os जैसा लुक दे देगी। जैसे कि सिस्टम ui sound है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैं अपने डिवाइस को ऑफ करता हूँ तो देखिए मुझे जो ये साउंड देखने के लिए मिल रही है ये nothing Os में है। जैसे कि मैं अपने डिवाइस में पिक्चर को क्लिक करता हूँ, ये देखिए तो मुझे जो साउंड देखने के लिए मिल रही है ये भी nothing Os में है। इसके बाद मैं अपने डिवाइस में जो स्क्रीनशॉट लेता हूँ, जैसे कि मैं आपको लेके दिखाता हूँ, ये देखिए ये जो साउंड है वो भी nothing Os के अंदर है। तो गाइस इसे अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको अपने मैजिस्क को ओपन करना है। मैजिस्क को ओपन करने के बाद आपको वीडियो की हमारी डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहां पर मैं आपको एक मॉड्यूल दूंगा जिसका नेम है nothing Os। आपको जाके सिंपली इसे फ्लैश कर देना है। फ्लैश करने के बाद आपका जो डिवाइस है उसके अंदर nothing Os का जो सिस्टम साउंड है, जैसे कैमरा क्लिक वाला, स्क्रीन ऑफ ऑन वाला, स्क्रीनशॉट वाला, वो अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद गाइस अगर आपको अपने डिवाइस में nothing Os जैसी boot animation भी चाहिए तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फिर से जाना है, जहाँ पर जाके आपको एक मॉड्यूल को डाउनलोड करना है और यहाँ इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन में जाके उसे फ्लैश कर लेना है। जैसे कि मैं आपको वो मॉड्यूल दिखा देता हूँ कौन सा है। गाइस ये वाला हमारा वो मॉड्यूल है nothing Os चिप। आपको सिंपली इसे फ्लैश कर देना है और जैसे ही ये फ्लैश हो जाए तो आपको एक बार वॉल्यूम की को प्रेस करना है और वॉल्यूम की प्रेस करने के बाद सेकंड बार क्लिक करना है और, और दो बार वॉल्यूम की प्रेस करने के बाद ये मॉड्यूल फ्लैश होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मॉड्यूल जैसे ही फ्लैश हो जाए आपको अपने डिवाइस को रिबूट कर देना है। रिबूट होते टाइम गाइस आप सभी देख पाओगे कि हमें nothing Os की जो boot animation है वो भी अपने डिवाइस में देखने के लिए मिलेगी। जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो nothing Os की जो boot animation है वो हमारे डिवाइस में अप्लाई हो चुकी है। जैसा कि गाइस आप सभी ने देखा कि हमारे डिवाइस में nothing Os जैसा लुक आ चुका है, जैसे कि उसका लॉन्चर हमने इंस्टॉल कर लिया, वॉलपेपर अप्लाई कर लिए, जो विजिट्स है वो अप्लाई कर लिए, सिस्टम साउंड अप्लाई कर ली, ringtone वगैरह अप्लाई कर ली। तो गाइस अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस YouTube channel mobile tech updates को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। बाकी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो किसी भी फाइल को डाउनलोड करने में तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा Telegram चैनल मिल जाएगा, आप वहाँ पर आके हमसे हेल्प भी मांग सकते हो। तो गाइस चलिए मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में।